तो चलिए प्यारे बच्चों, आपका एक बार फिर से स्वागत है आज के इस वीडियो पर। यहाँ पर देखिए आपका वार्षिक मूल्यांकन वर्कशीट इक्कीस बाईस का, जो आपको विद्यालय से यहाँ पे प्रोजेक्ट कार्य के अंतर्गत खंड वा का आपको यहाँ पे कक्षा चौथी का यहाँ पे पर्यावरण का आपको जो हिंदी माध्यम में आपको ऐसा वर्कशीट आपको विद्यालय पर मिला होगा। तो आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर उसका आज मैं पूरा आपको सोल्यूशन दूंगा।
अभी मजा आएगा ना भिड़ो।
और छात्रों यहाँ पर देखिए, सबसे पहले आपको यहाँ पे विद्यार्थी का नाम भरना है और इसके बाद आपको यहाँ पे पिताजी का नाम और इसके बाद यहाँ पे कक्षा चौथी डालना है। और देखिए आपके इसमें दो क्वेश्चन है, ठीक है, और दो क्वेश्चन आपके इसमें चालीस नंबर के हैं। तो देखिए आपको यहाँ पे खंड वा का है और आपका जो सोलह अप्रैल से आपका खंड आ होने वाला है उसका भी पेपर आपको यहाँ पे इसी चैनल पर आपको मिलेगा, पूरा आपका रियल पेपर। तो छात्रों यदि आप चाहते हो कि हमें आपका पूरा रियल पेपर मिल जाए आपका सोलह अप्रैल से जो होने वाला है कक्षा चौथी का, तो उसके लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आपको हर एक वीडियो को यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन आपको आना चाहिए। चलिए यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। आपको देखिए आपको ऐसा वर्कशीट मिला होगा, आपको यहाँ पे लिखा होगा यहाँ से वर्कशीट कार्य करना प्रारंभ करें। तो पहला क्वेश्चन लिखा है, बाहरी सुरक्षा से हमारे देश की सीमाओं की सुरक्षा हमारी सेना करती है। आप इस सब, इस पर एक आप प्रोजेक्ट वर्क लिखिए। देखिए बीस नंबर क्वेश्चन है, आपको ऐसा ही वर्कशीट आपको लिखा होगा। पहला क्वेश्चन लिखा है सेना के क्या क्या कार्य है, किन्हीं दो कार्य को आपको लिखना है। देखिए पहला कार्य करती है देश व नागरिकों की आपका रक्षा करना, दूसरा यहाँ पे वस्तुओं पर प्रहार करना, क्या शत्रुओं पर, ठीक है। तो दूसरे नाम पर आपको यहाँ पे लिख देना है। देखिए कुछ नहीं करना है, आपको भरते जाना है, बस हो गया। शत्रुओं पर प्रहार करना। और इसके बाद बी नंबर उसमें दिया होगा, उसमें लिखा है सेना प्रमुख रूप से कितने प्रकार की होती है। देखिए सेना कितने प्रकार की होती है आपको लिखना है उसमें पहले वाले में जल सेना, दूसरे में आपको थल सेना, तीसरे में आपको यहाँ पे वायु सेना, ठीक है। और देखिए सुरक्षा का क्षेत्र क्या होता है भाई, जल सेना क्या करेगी, जल का क्षेत्र, जल क्षेत्र में सुरक्षा करेगी। और थल सेना क्या करेगी, थल क्षेत्र में यहाँ पे सुरक्षा करेगी। वायु सेना आपका यहाँ पे वायु में आपका सुरक्षा करेगी। इसके बाद क्वेश्चन आता है बी नंबर हो गया, अब यहाँ पे आएगा आपका सी नंबर। देखिए तो सी नंबर यहाँ पे लिखा है क्या तुम सेना में जाना चाहते हो, तो उत्तर आप लिख दीजिए हाँ हम सेना में जाना चाहते हैं। और इसके बाद देखिए डी नंबर, आप कौन कौन से सेना में जाना चाहते हैं, तो आप लिख दीजिए हम थल सेना में जाना चाहते हैं। यदि आप चाहते हो कि हम वायु सेना में जाना चाहते हैं तो आप लिख दीजिए हम वायु सेना में जाना चाहते हैं। और यदि आप चाहो तो यहाँ पे आप यहाँ पे लिख सकते हो कि हम जल सेना में जाना चाहते हैं। चलिए डी नंबर हो गया। अब इसके बाद आपका आता है यहाँ पे ई नंबर। देखिए तो ई नंबर में आपको लिखना है क्या आपके गांव में पड़ोस में कोई आपका सेना या फौज में है, तो उत्तर लिख दीजिए हाँ हमारे गांव में कई जवान फौज में है। और इसके बाद देखिए आपका इसमें आता है ई नंबर, तो ई नंबर आपका यहाँ पे क्या आता है, देखिए आपका ई नंबर तो हो गया। एफ नंबर, क्या आप आसपास रहने वाले किसी स्वतंत्रता संग्राम सेनानी या फौजी के बारे जीवन के बारे में जानते हैं, तो उसके बारे में अपनी जानकारी को यहाँ पे लिखिए। तो देखिए लिखना है आपको, फौजी देश की सबसे बड़ी संपत्तियों में से एक है, वे राष्ट्र के संरक्षक है और हर कीमत पर अपने नागरिकों की रक्षा करते हैं और निस्वार्थ भाव से देश की सेवा करते हैं और उसके लिए तत्पर रहते हैं।
देखिए, यहाँ पे आपको लिख देना है कि भाई साहब देश हित को सबसे ऊपर रखते हैं और फौजी की नौकरी और उसकी दुनिया कठिन चुनौती से भरी होती है और उनकी सैनिक शिक्षा में कड़ी आपका प्रशिक्षण आपका होता है। तो आपको यहाँ पे आंसर देखिए, पूरे आपको आंसर ऐसे ही करना है। आपके यहाँ पे क्वेश्चन आपका पहला आपका यहाँ पे कंप्लीट होता है, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन हो गया। अब चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर दो पर। अब इसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर दो, आपने कोई सफर अवश्य किया होगा तो ऐसे ही किसी सफर के बारे में अपने अनुभव के बारे में आपको यहाँ पे प्रोजेक्ट वर्क आपको तैयार करना है। पहला क्वेश्चन ए नंबर लिखा है, क्या आपने सफर किया तो किस स्थान से किस स्थान तक किया, तो आपको लिखना है यहाँ पे देखिए छिंदवाड़ा किस स्थान से और कहां तक आपका जबलपुर तक। और बी नंबर में लिखा है सफर के दौरान आप किन किन वाहनों का उपयोग किए हैं बताना, तो बस का, ऑटो का, टैक्सी का और बाइक का। आप जब भी कहीं जाते हैं तो इन्हीं का उपयोग करते हैं। तो प्यारे रसगुल्लो, यहाँ पर जो छात्र पहली बार विजिट कर रहे हैं तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, ठीक है, और साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और इसके बाद देखो क्वेश्चन आपका हो गया बी नंबर। अब इसके बाद देखिए सी नंबर, तो सी नंबर पूछा गया है सारणी पूर्ण कीजिए, यात्रा के दौरान वाहन के अंदर कौन कौन सा वाहन उपयोग किए, तो वाहन आप जिसमें यात्रा की, ठीक है, आप बस में गए थे, ऑटो में किए थे, टैक्सी में किए थे। तो देखिए वाहन में बैठने वाली व्यवस्था कैसी थी, तो सभी में आपका अच्छी थी, अच्छी थी, अच्छी थी लिखना है। और वाहन के दौरान कौन कौन व्यक्ति आए, तो देखिए बहुत सारे व्यक्ति आए, दो व्यक्ति आए और यहाँ पे आपका तीन व्यक्ति आए। और इसमें देखिए यह व्यक्ति किस काम से वाहन में आए थे, तो आपको एक ऑफिस के काम के लिए और दूसरा जॉब में जाने के लिए और तीसरा कॉलेज जाने के काम से, ठीक है, आपको आंसर करना है। और इसके बाद इसी में आपका डी नंबर देखिए क्या लिखा है, वाहन के खिड़की से देखने पर आपको कौन कौन से जानवर और पेड़ पौधे आपको दिखाई दिए। तो देखिए यात्रा के दौरान आपको यहाँ पे कौन कौन से जानवर दिखाई दिए, तो गाय, घोड़ा, हाथी आपको लिख देना है। और आपको पेड़ पौधे कौन दिखाई दिए, तो आपका नीम, आम और बरगद। देखिए हमने आपको यहाँ पे पूरा आंसर आपको दे दिया है। तो बीस बीस नंबर आपके यहाँ पे चालीस नंबर पूरे आपके कंप्लीट आपको आंसर यहाँ पर आपको दे दिए गए। यदि बच्चों आपने ऐसा ही पेपर यदि आप कॉपी पर लिखोगे तो पूरे नंबर आपको मिल जाएंगे। आपको चालीस में से चालीस नंबर आपके पूरे नंबर मिलेंगे, आपके चालीस में से चालीस नंबर मिल जाएंगे, ठीक है, एक नंबर आपका कम नहीं होगा। तो चलिए आपको मिलते हैं आपके अगले वीडियो पर, और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करके जाना, क्योंकि अगले पेपर में आपको यहाँ पे जो आपका पेपर होने वाला है विद्यालय में सोलह अप्रैल से, उसका पूरा पेपर हम यहाँ पर सबसे आपको पहले आपको देंगे पेपर से पहले। जय हिंद, जय भारत।